हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं दिनेश दत्त और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल student tech. जैसा कि हमने पिछली video में किंगडम मोनेरा के बारे में थोड़ा बहुत जाना और bacteria को बहुत ही आसान तरीके से जाना कि आखिरकार bacteria के शेप क्या होते हैं, किस किस टाइप का bacteria होता है, उसका एग्जाम्पल क्या होता है, ठीक है, आर्की बैक्टीरिया और you bacteria के बारे में भी हमने थोड़ा बहुत उसके जनरल करेक्टर्स जाने थे। अब जो bacteria की सीरीज में एक जो लास्ट टॉपिक हमारा बचा हुआ है bacterial cell और cynobacteria, ठीक है, तो आज हम आ, इस video में इन दोनों टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो टॉपिक है हमारा पहला वाला, ये है bacterial cell, structure of bacterial cell, यानी कि bacteria की कोशिका की संरचना। Bacteria कोशिका की संरचना आज हम देखेंगे कि आखिरकार bacteria की कोशिका दिखती कैसे है, ठीक है, और उसमें क्या-क्या चीजें पाई जाती हैं जिसको हमको जानना है। बस इतना थोड़ा सा याद रखिएगा, अगर आप लोगों ने इस पूरे स्ट्रक्चर को अच्छी तरह से समझ लिया तो अपने अनुसार आप थ्योरी बना करके लिख सकते हैं, ठीक है। तो उसको मैं क्लियर कर रहा हूं। तो सबसे पहला जो bacterial cell में कुछ लेयर्स पाई जाती हैं, जो सबसे पहली लेयर होती है वो है slime layer. Slime layer जैसे जो है एक जेली होती है ना, जेली जैसी संरचना slime layer कहलाती है। और ये कैसे बनी होती है? पॉलीसैकेराइड, लिपिड और प्रोटीन की। पॉलीसैकेराइड, लिपिड और प्रोटीन की ये संरचना बनी होती है। याद रखिएगा कि सबसे बाहरी जो लेयर होगी वो slime layer होती है, जेली जैसी होती है, थोड़ा सा जो है लसलसी होती है, म्यूसिलेजिनस होती है, ठीक है। और वो बनी कैसे होती है? पॉलीसैकेराइड, लिपिड और प्रोटीन की। जो दूसरी लेयर होती है ये cell wall कहलाती है। Cell wall यानी कोशिका भित्ति। कोशिका भित्ति कैसे बनी होती है? म्यूकोपेप्टाइड की। क्या की? म्यूकोपेप्टाइड की, ठीक है। और इसके बाद हमेशा आप लोगों ने देखा होगा प्लांट सेल वगैरह में कि cell wall के बाद एक मेम्ब्रेन पाई जाती है, झिल्ली पाई जाती है, जिसे हम लोग प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल मेम्ब्रेन कहते हैं, ठीक है। तो ये सेल मेम्ब्रेन हो गई, सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ये काहे की बनी होती है? लिपोप्रोटीन की, लिपिड प्लस प्रोटीन यानी लिपोप्रोटीन, ठीक है, समझ आ रहा है ना।
लिपोप्रोटीन की। और इसके अंदर एक डीएनए पाया जाता है, मेन डीएनए होता है। इसमें याद रखिएगा न्यूक्लियस नहीं होता है। इस, इस स्ट्रक्चर को हम लोग न्यूक्लियोइड कह सकते हैं क्योंकि ये न्यूक्लियस जैसा हल्का फुल्का समझ में आता है, लेकिन न्यूक्लियस इसमें नहीं होता है। कोई भी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन या न्यूक्लियर एनवेलप नहीं पाया जाता, इसलिए जो इनका जेनेटिक मटेरियल है यानी मेन डीएनए है, ये पूरे के पूरे प्रोटोप्लाज्म में तैरता हुआ दिखाई देता है, मूव करता हुआ दिखाई देता है। ठीक है, तो ये हो गया इसका मेन डीएनए। इसमें कुछ जो है स्ट्रक्चरल बॉडीज भी पाई जाती हैं, क्रोमेटोफोर है, कैरेटिनॉइड्स वगैरह की बनी होती है, इसी से फोटोसिंथेसिस भी ये कर सकते हैं। मेटाफॉस्फेट भी इसी तरह से स्ट्रक्चरल बॉडीज के रूप में पाए जाते हैं। <clears throat> इसमें एक चीज और देखते हैं, जो मेन ऑर्गन है इसका प्लाज्मिड। प्लाज्मिड को एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल सब्सटेंस भी कहते हैं, यानी एक्स्ट्रा डीएनए। ये हो गया मेन डीएनए, ये जो है एक्स्ट्रा डीएनए होते हैं। ये प्लाज्मिड bacterial cell में, अ, सर्कुलर फॉर्म पर पाए जाते हैं, राउंड शेप में पाए जाते हैं, लेकिन इनका अभी तक bacterial cell में क्या रोल होता है ये अभी ज्ञात नहीं हो पाया है। लेकिन हाँ, इसको हम लोग क्लोनिंग टेक्निक में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। बायोटेक्नोलॉजी और जेनेटिक इंजीनियरिंग में रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के अंदर इसका इस्तेमाल बहुत अधिक मात्रा में किया जाता है। ठीक है, और इसके बाद ये जो पूरा का पूरा जो है फ्लूइड भरा हुआ है ये हमारा कहलाता है प्रोटोप्लाज्म। ये जो है प्रोटोप्लाज्म हो गया। ठीक है, और इसके अंदर जो रेड कलर के दाने दिखाई दे रहे हैं ये राइबोसोम्स हैं। ठीक है, ये जो है राइबोसोम्स कहलाएंगे। समझ आ रहा है? ये राइबोसोम, राइबोसोम क्यों होंगे? क्योंकि डीएनए है। डीएनए अगर जहां पर है वहां आरएनए भी होगा, आरएनए है तो प्रोटीन का निर्माण जरूर होगा और प्रोटीन हमेशा राइबोसोम में बनती है। ये याद रखिएगा, प्रोटीन हमेशा राइबोसोम में बनती है। अब इस bacterial cell में एक मेन फीचर पाया जाता है। आप लोगों ने इसमें देखा कि ना तो इसमें गाल्गी बॉडीज पाई जा रही, ना इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ना माइटोकॉन्ड्रिया है। और माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है? कोशिका का पावर हाउस कहलाता है, यानी कि इसमें जो है <clears throat> पावर, अ, सप्लाई होती रहती है। तो अब माइटोकॉन्ड्रिया की कमी को कौन पूरा करेगा? क्योंकि अब ये सेल है, इसको भी एनर्जी चाहिए, इसको भी पावर चाहिए, तो माइटोकॉन्ड्रिया की कमी को पूरा करता है mesosome. अब mesosome यहां से कहां से आ गया भाई?
जो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन जगह-जगह से फोल्ड हो जाती है और इन फोल्डिंग्स को हम mesosome नाम देते हैं। ये mesosome है और ये बिल्कुल डिटो वैसे ही वर्क करती है जैसे माइटोकॉन्ड्रिया करता है, यानी माइटोकॉन्ड्रिया की कमी को ये mesosome पूरा करता है। क्लियर समझ आ रहा है ना? ये mesosome माइटोकॉन्ड्रिया की एब्सेंस को पूरा करेगा। अब <clears throat> इसमें याद रखिएगा कि एक चीज जो है और स्पेशल फीचर पाया जाता है कि अगर कोई भी bacteria मोटाइल bacteria है, यानी कि चल जीवाणु है जो चल सकता है, तो उसमें कुछ स्ट्रक्चर्स पाए जाते हैं जिसे हम लोग Flagella नाम देते हैं। Flagella यानी कशाभिका। और एक चीज याद रखिएगा, हमेशा एग्जाम में बहुत सारे लड़के जब bacterial cell का स्ट्रक्चर बनाते हैं फिर भी उनको पूरा मार्क्स नहीं मिलता है क्योंकि वो गलत तरीके से उसको ड्रॉ करते हैं। जब भी आप Flagella बनाएं तो Flagella की उत्पत्ति हमेशा प्लाज्मा मेम्ब्रेन की तरफ से होती है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन से टच करके बनाना है। ये जो सेल मेम्ब्रेन है इससे इसकी ओरिजिन होगी और ये cell wall और slime layer को भेदते हुए बाहर की ओर निकल आता है। एक पूंछ जैसी संरचना होती है और जब इसको लोकोमोशन करना होता है, गति करना होता है, तो ये Flagella को बड़ी तेज़ी से जो है हिलाता है, जिससे कि ये पूरी bacterial cell आगे की ओर गति करती है। ठीक है, अब इसमें आप देखिए कि जगह-जगह पर हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स भी पाए जाते हैं। इनको हम लोग पाइलाई कहते हैं। ये पाइलाई सेक्स पाइलाई के नाम से भी जाने जाते हैं। जब इन bacterial सेल्स में रिप्रोडक्शन होता है, यानी कि रिप्रोडक्शन कॉन्जुगेशन के थ्रू हो सकता है, ट्रांसडक्शन के थ्रू भी हो सकता है और जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन भी होता है। जब कॉन्जुगेशन होना होगा, सपोज ये एक bacterial cell, ये दूसरा bacterial cell और ये सेक्स पाइलाई हैं, और ये आपस में जब सेक्स पाइलाई के थ्रू इंटरक्रॉस करते हैं तो एक दूसरे के बिल्कुल नज़दीक आ जाते हैं, पकड़ लेते हैं, और जिस जगह से ये टच होते हैं तो वहाँ की <coughs> सेल वॉल वगैरह में एक पोर बन जाता है और एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर का निर्माण होता है, और दोनों ही bacterial cell अपने जेनेटिक मटेरियल को इस ट्यूब के द्वारा आदान प्रदान करते हैं, जिसको जो है कॉन्जुगेशन ट्यूब कहा जाता है। यह प्रोसेस कॉन्जुगेशन कहलाती है। ठीक है, तो ये हो गया सेक्स पाइलाई। अब इसमें आप लोग थोड़ा सा देखिएगा कि जो slime layer है, slime layer काहे की बनी होती है? पॉलीसैकेराइड, लिपिड और प्रोटीन की।
लेकिन यहाँ पर आप लोगों ने गौर किया होगा कि ये कैप्सूल कहाँ से आ गया है, कैप्सूल कैसे पाई जा रही है, तो इसको थोड़ा सा ही क्यों बनाया गया है। याद रखिएगा, जब bacterial cell वृद्धि करती है, ग्रोथ करती है, उस समय पर ये slime layer सूख करके हार्ड हो जाती है और कैप्सूल का निर्माण करती है। यानी कि जब bacterial cell ग्रोथ करेगी, वृद्धि करेगी, उस समय पर ये slime layer हार्ड हो जाएगी सूख करके और कैप्सूल का फॉर्मेशन करती है। अगर इस कैप्सूल को पूरे में बना दिया जाता तो slime layer नहीं दिखाई देती, इसलिए इसको थोड़े से हिस्से में दिखा दिया जाता है। ठीक है, तो इससे दोनों चीज़ें क्लियर होती हैं कि slime layer भी दिखाई देता है और कैप्सूल भी दिखाई देता है, और कैप्सूल का फॉर्मेशन bacterial cell की वृद्धि के समय ही होता है। क्लियर, तो ये हो गया Structure of bacterial cell. और जो भी इसमें इससे रिलेटेड अगर कोई टॉपिक समझ में नहीं आया हो तो कमेंट में हमको ज़रूर बताएं, मैं आपको कमेंट में ही आपको उसका आंसर दे दूंगा। और अगर फिर भी ज़्यादा जो है क्वेरीज हो, मैं अपना <clears throat> description में व्हाट्सएप नंबर दे दूंगा, आप उस पर अपना जो है क्वेश्चन लिख करके भेजें, मैं उसका जवाब व्हाट्सएप में दे दूंगा। ओके, अब इसमें आप देखें जो लास्ट वाला टॉपिक है हमारा cynobacteria. Cynobacteria क्या है, मैंने पहले ही बताया था। cynobacteria को ब्लू ग्रीन एल्गी के नाम से भी जाना जाता है, नीली हरी शैवाल। ठीक है, blue green algae cyanobacteria. Algae जरूर है लेकिन ये एक प्रोकैरियोटिक स्ट्रक्चर है, इसलिए इसको बैक्टीरिया की कैटेगरी में रखा गया है। ये एक फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया है, इसमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है और ये पूरा का पूरा एक चेन के रूप में इसकी सेल्स अरेंज होती हैं। ठीक है, और ये जगह जगह ये ज़्यादातर जो है ऐसी जगहों पर पाई जाती हैं, यूज़फुल बैक्टीरिया है ये, क्योंकि जो है इससे नाइट्रोजन का फिक्सेशन होता है। जो चावल के खेत होते हैं उसमें जो है ये अच्छी भारी मात्रा में जो है देखने को मिल जाता है, क्योंकि ये जो है अपने एक सेलुलर स्ट्रक्चर के कारण ये नाइट्रोजन को, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को नाइट्रेट में कन्वर्ट कर देता है, क्यों और प्लांट उसी नाइट्रेट को अपनी ग्रोथ के लिए यूज़ करता है, क्योंकि पौधे को कभी भी नाइट्रोजन डायरेक्टली नहीं चाहिए होती है, वो नाइट्रेट के फॉर्म पर ही उसको एब्जॉर्ब करते हैं। तो ये भी एक यूज़फुल बैक्टीरिया है, ठीक है, जिसे cynobacteria कहते हैं। <clears throat> अब जो इस सेल में आप देख रहे होंगे ये एक अतिरिक्त सेल है, थोड़ा सा बड़ी है और अंडाकार दिखाई दे रही है, इसको हम लोग हेटेरोसिस्ट कहते हैं। ये हेटेरोसिस्ट काम क्या करता है, यही हेटेरोसिस्ट नाइट्रोजन को फिक्स करने का काम करता है। और इस स्ट्रक्चर के कारण इसमें जो जिलेटिनस लेयर होती है तो इससे जो है एक बड़ी ही तीक्ष्ण गंध आती है, एक बदबू आती है, जिसके कारण जो है मछलियां या जलीय जंतु इसको नहीं खाते हैं। ठीक है, ये हो गई हेटेरोसिस्ट, जिसके कारण एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को नाइट्रेट में कन्वर्ट किया जाता है। इसी को हम लोग नाइट्रोजन फिक्सेशन कहते हैं या नाइट्रोजन का स्थिरीकरण कहते हैं। ठीक है, तो I hope आप लोगों को ये video अच्छा लगा होगा, नॉलेजफुल होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करें, शेयर जरा ज़्यादा किया करें, ताकि जो है सब लोगों को इस लॉकडाउन में जहां पर कोचिंग्स और स्कूल कॉलेज बंद हैं वहां ये मैटर सबको प्रोवाइड हो सके, सबका भला हो सके। और अपने दोस्तों से, अपने सभी, सभी जो है ऐसे लोगों से जो कि बायोलॉजी में इंटरेस्टेड हैं, वो ज़रूरी नहीं है कि नहीं वो 11th class का ही हो, जो भी बायोलॉजी सीखना चाहता है उसको आप, अ, ये video ज़रूर जो है शेयर किया करें और उनसे channel को subscribe कराएं, जिससे उनको भी समय-समय पर सारी वीडियोज़ मिलती रहें। Thank you so much.